दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों कुछ लोग पेट कम करने के लिए गंटो एक्सरसाइज भी करते हैं लेकिन फिर भी उन्हें कोई परिणाम नहीं मिल पाता है इसलिए ऐसे लोगों को एक्सरसाइज के अलावा जीवन शैली और आहार में भी परिवर्तन करना होता है दोस्तों यदि आप कुछ विशेश आहार को अपने खानपान में शामिल करते हैं तो वो आहार आपका पेट गटाने में बहुत मददगार होते ही वजन गटाने में काफी सायक होते हैं कुछ ही दिनों के बाद उन आहारों को शामिल करने के बाद आपको अपने पेट के आकार में फर्क दिखना शुरू दोस्तों हो जाता है तो चलिए जान लेते हैं कि अगर आप अपना वजन गटा रहे हैं तो आपको किन चीज़ों की किन बातों का ध्यान रखना चाहिए नमबर वन है दोस्तों ओमेगा 3 पेटी एसिड जी हां दोस्तों omega 3 fatty acid हमारी शरीर के लिए बहुत लाबकरी होता है वजन गटाने के लिए बहुत लाबकरी होता है अगर आप मांसा हरी है तो आप इसे मचली के जरिये प्राप्त कर सकते हैं मचलियों में दोस्तों ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है इसके अलावा जो लोग शाकाहरी है वे अक्रोट खाकर इसकी पूर्ती कर सकते हैं पत्ता गोबी खाकर इसकी पूर्ती कर सकते हैं या फिर फुल गोबी से भी इसकी पूर्ती कर सकते हैं दोस्तों इन चीजों म अगर आप अपना वजन कटा रहे हैं तो अपनी डाइट में खूब हरी सब्जियों का सेवन करें या दोस्तों अनाज से ज्यादा आप हरी सब्जियों का सेवन करें अगर आप वजन कटा रहे हैं दोस्तों फल और सब्जियों को खाना हमारे स्वास्थे के लिए बहुत लाबकरी होती है खुन के लिए भी लाबकरी होती है और यह मोटापा नहीं बढ़ाती है अगर आप इन्हें खाते हैं तो आपका पेट तो बर जाता है लेकिन आपका यह मोटापा नहीं बढ़ाती है इसलिए आप खुब हरी सब्जियों का सेवन करें कच्ची सब्जिया भी खा सकते हैं पका के भी खा सकते हैं नक्षा दोस्तों जंग फूड आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है दोस्तों एक दिन भी नहीं खाना है जंग फूड दोस्तों एक ऐसे चीज होती है जो की हमारे शरीर में तेजी से वजन बढ़ाती है जहां दोस्तों जो पाव भाजी आ आप जो और चने का जो आटा होता है उन दोनों को आपस में मिला कर आप चपाती बना कर खाए रोटी खाते हैं तो जो और चने के आटे की खाए यह आपको शक्ति भी देती है साथ ही वजन नहीं बढ़ाती है नेक्स दोस्तों आप वजन गटाते हैं उस समय दिन की मोटाबलिज्म ठेक होता है और पेट पर जमा फैट कम होता है यह आपके शरीर को डिटॉक्स करता है पेट में जमा गंदगी को पैसाब के जरिये नीमबु पानी बाहर निकालता है आप सवेरे खाली पेट गुंगुने पानी में नीमबु का रस मिला कर सेवन कर सकते हैं दोस्तों नेक्स है वजन कटाने के दिनों में आप दोस्तों मीठे से परहेज करें यदि आप शरीर पर चर्बी कम करना चाहते हैं तो मीठा आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है मीठाई से दुर रहना है मीठे पदार्त जो दोस्तों होते हैं वो शरीर पर अतिरित चर्ब जमा करते हैं और चरबी शरीर के विपिन हिस्सों में यह जमा होती है यानि कि आपके पेट के निचले भाग में यह जमा होती है साथ ही जांगों पर जमा होती है एक दो कली कच्चा लहसुन खाने से सवेरे और उपर से आप नेमबू पानी पीते हैं तो ये आपके लिए काफी लाबकरी होता है इसके सेवन से वजन तेजी से कम होता है साथ ही शेरीर में रक्त प्रभाद जो होता है वो तेज होता है इसी के अलावा सुबह शाम की आप सेयर जरूर करें ये आपके शेरीर को ताकत देती है और एक्सराइज आप जरूर करें रात को आप खाना खाते हैं उसके तुरंत बाद आपको सोना नहीं है सोने से 2 या 3 गंटे पहले आपको खाना खाना है आप चाहें तो सबजियां वगेरा सलाद सूप इत्यादी का सेवन कर सकते हैं तो दोस्तों ये था कि अगर आप वजन कम करना चाहते हैं अपना तो इन ब प्रोस्तों